नमस्कार, जय हिंद साथियों, good morning to all of you. उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और आप सबकी तैयारी बेहतर चल रही होगी। एक बार आप सभी लोग कंफर्म करेंगे कि वॉइस प्रॉपर आ रही है कि नहीं आ रही है, उसके बाद मैं अपनी बात को स्टार्ट करूंगा। बिल्कुल मेरे स्टूडेंट ही कह रहे हैं कि सभी लोग पहले ही लाइक और शेयर कर दो, सर को कहना ना पड़े। चलिए, सबको प्रणाम है, सबका नमस्कार है और सबका स्वागत है। एक बार सभी साथीगण शेयर करेंगे और लाइक करेंगे। बिल्कुल आवाज़ क्लियर है, मुझे कंफर्मेशन मिल गया है चैट बॉक्स में, ज्योति जी ने बता दिया है। Vinod Kumar ji Radhe Radhe, good morning to all of you. एक बार आप सभी लोग शेयर कर देंगे और लाइक कर देंगे, फिर मैं अपनी बात को स्टार्ट करता हूँ। सारे स्टूडेंट थोड़ा लेट आते हैं, सबको पता है ना कि सर दो चार मिनट लेट ज़रूर रहते हैं, तो सब धीरे धीरे ऐड हो रहे हैं। चलिए, very good, good morning, good morning to all of you. हाँ, पेपर का डेट नहीं आया है, अभी तक नहीं आया है पेपर का डेट। पेपर का डेट आएगा तो आपको तुरंत से वीडियो मिल जाएगा, संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी।
Good morning, good morning. चलिए, अभी मात्र 180 स्टूडेंट ऐड हो पाए हैं, जबकि 250 से 300 स्टूडेंट ऐड होते हैं। दिसंबर से पहले पेपर नहीं होगा, कुछ लोग कह रहे हैं चैट बॉक्स में। देखिए, पेपर अभी पेपर होने में टाइम है, क्योंकि चयन बोर्ड की तरफ से स्पष्ट कह दिया गया है कि जब तक चयन बोर्ड के सदस्यों की नियुक्ति नहीं हो जाएगी तब तक पेपर के डेट के बारे में कोई बात नहीं होगी। भले नियुक्ति की खबर आ जाए कि चय-, चयन बोर्ड के सदस्यों की नियुक्ति हो जाए। चलिए तो स्टार्ट करते हैं साथियों। और जैसा कि मैंने आज कोई कोटेशन नहीं लिखा है, बस इतना सा लिखा है कि माना कि मुश्किल है सफ़र, पर सुन ये मुसाफिर रुकना नहीं है। कितना भी कठिन डगर हो लेकिन रुकना मना है, रुकना नहीं है। मेहनत करते जाइए, हिम्मत मत हारिए, सफलता आपका कदम एक दिन जरूर चूमेगी। ये मत देखिए कि पद कितने आए हैं, कितना कंपटीशन है, बस ये प्रयास करिए जानने का कि उसमें से एक पद आपको कैसे मिलेगा। इस पर अपना दिमाग लगाइए, बाकी ये मत सोचिए क्योंकि एक से अधिक पद आपको नहीं चाहिए, ठीक है ना। चलिए स्टार्ट करेंगे साथियों। सबसे पहले कला से कुछ हटके जो दर्शन है वो आपको मैं कराता हूँ, और आज के दर्शन में आपको मैं दिखाऊंगा भारत के वो स्थल जो कि यूनेस्को में शामिल हैं, जो उनसे महत्वपूर्ण कुछ सवाल पूछे जाते हैं तो उनको पहले से कर लेते हैं, क्योंकि ऐसे भी सवाल आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है ना। तो चलिए देखते हैं कुछ हट के कला के दर्शन में देखेंगे। सबसे पहला सवाल है, वर्तमान में भारत में कितने यूनेस्को के स्थल विश्व विरासत सूची में शामिल हैं? ये सवाल आपसे पूछ रहा है और सही आंसर इसका क्या है, वर्तमान में 40 ऐसे स्थल हैं जो यूनेस्को के विश्व विरासत सूची में शामिल हैं, यूनेस्को के विश्व विरासत सूची में शामिल हैं।
अब पहले समझ लीजिए यूनेस्को क्या है। बहुत सारे लोग यूनेस्को का नाम पहली बार सुने होंगे। तो यूनेस्को साथियों एक अंतरराष्ट्रीय संस्था है। क्या है? अंतरराष्ट्रीय संस्था है जो काम करती किस पर? शिक्षा पर, विज्ञान पर, संस्कृति पर। ये तीन स्तंभ है यूनेस्को के। तीन स्तंभ क्या क्या है साथियों, याद रखना। पहला है एजुकेशन यानी कि शिक्षा, दूसरा है विज्ञान और तीसरा है संस्कृति। तो ये इन तीनों को बचाने के लिए जो है उसके पुनरक्षण के लिए कार्य करता है और ये एक प्रकार का अंतरराष्ट्रीय संस्था है, ठीक है ना। और इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी 1945 ईस्वी में। स्थापना कहाँ हुआ था? ब्रिटेन में इसका स्थापना हुआ था। लेकिन इसका जो वर्तमान में मुख्यालय है वो कहाँ पर है? इसका जो मुख्यालय है वर्तमान में यूनेस्को का वो कहाँ पर है? वो है साथियों पेरिस में। कहाँ है? पेरिस में। तो इसका मुख्यालय कहाँ है? पेरिस में। याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सवाल कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो यूनेस्को जो है कहाँ है? यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? पेरिस में है। कहाँ है? पेरिस में है। 1945 में इसकी स्थापना हो गई थी, ठीक है। चलिए, तो हमारा जो पहला सवाल, भारत के कितने स्थल जो हैं यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल है? तो उनकी संख्या कितनी है साथियों? 40 है। उनकी संख्या कितनी है? 40 है, ठीक है ना। उनकी संख्या कितनी है? 40 है। आगे देखेंगे, अगला सवाल है यूनेस्को में भारत के कितने विश्व विरासत स्थल हैं? तो ये कितने हैं? 40 हैं वर्तमान में। और इसमें देखेंगे वर्ष 2021 में जो है रुद्रेश्वर मंदिर सबसे इंपॉर्टेंट ये साथियों कि 2021 में किसको शामिल किया गया, क्योंकि रिसेंटली जो हुआ है सवाल वहीं से आएंगे। वर्ष 2021 में रुद्रेश्वर मंदिर को शामिल किया गया जो कि तेलंगाना में स्थित है। और इसके अलावा धौलावीरा बहुत ही इंपॉर्टेंट है साथियों, धौलावीरा मैंने आपको सिंधु घाटी सभ्यता की क्लास में पढ़ाया भी है। धौलावीरा, धौलावीरा जो कि क्या है, एक सैंधव स्थल है जो कि गुजरात में स्थित है। इन दो को 2021 में शामिल किया गया है, 2021 में शामिल किया गया है और रिसेंटली शामिल होने वाले यही स्थल हैं, ठीक है ना। आगे देखेंगे भारत में कहाँ सर्वाधिक यूनेस्को विश्व विरासत स्थल हैं, ठीक है ना। तो भारत में सर्वाधिक जो विश्व विरासत स्थल है यूनेस्को के द्वारा संरक्षित वो कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है, भारत के महाराष्ट्र में है। और यहाँ से ही केवल 5 स्थल हैं जो कि विश्व विरासत सूची में शामिल हैं। किस देश में सर्वाधिक यूनेस्को विश्व विरासत स्थल हैं? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा साथियों? इसका सही आंसर हो जाएगा इटली। क्या हो जाएगा? इटली। तो दुनिया में इटली एक ऐसा देश है जिसके सर्वाधिक विश्व विरासत सूची स्थल में जो है शामिल उनके स्थल हैं।
बात समझ में नहीं आए तो ऐसे समझिए कि इटली के ही सर्वाधिक स्थल जो हैं यूनेस्को के विश्व विरासत सूची में शामिल हैं, ठीक है ना। और भारत में कौन सा राज्य है? महाराष्ट्र। भारत में महाराष्ट्र के सर्वाधिक स्थल शामिल हैं, जिनकी संख्या कितनी है? पांच है। तो वर्तमान में साथियों कितने? भारत के चालीस स्थल, और जो सबसे रिसेंटली है वो क्या है? रुद्रेश्वर मंदिर और दूसरा धोलावीरा। चलिए आगे देखते हैं साथियों, अमूर्त सांस्कृतिक विरासत में कितने जो है भारत की वो कौन कौन सी चीजें हैं जो कि यूनेस्को के अमूर्त विरासत सूची में शामिल हैं। अमूर्त विरासत का मतलब होता है जिसका मूर्त ना हो, यानी कि जो दिखाई ना पड़ता हो, जिसको आभास किया जा सकता है, जिसकी मूर्ति ना हो, तो <clears throat> उनको अमूर्त कहा जाता है। और इसमें चौदह ऐसे कला शामिल हैं जो कि भारत में प्रैक्टिस होते हैं। कौन कौन से हैं, इनका नाम याद रखना साथियों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। रामलीला, वैदिक मंत्रों के पाठ करने की परंपरा, कुडियाट्टम केरल जो कि केरल राज्य का है, रामायण त्योहार जो कि उत्तराखंड का है, मुडियेट्टू केरल का है, कालबेलिया नृत्य है ये राजस्थान का है, छऊ नृत्य है, बौद्ध धर्म ग्रंथों के पाठ करने की जो परंपरा है इसको भी उसमें शामिल किया गया है, संकीर्तन मणिपुर का बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा साथियों पंजाब का ठठेरा धातु का जो हस्तशिल्प है, यानी कि जो ठठेर लोग बर्तन बनाते हैं पंजाब के, उसको भी शामिल किया गया है अमूर्त विरासत में। इसके अलावा योग बहुत ही इंपॉर्टेंट है साथियों, 2016 में योग को शामिल किया गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। 2016 में योग को शामिल किया गया है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके बाद में नवरोज और कुंभ मेला, इसको भी जो है इसमें शामिल किया गया है। और सबसे रिसेंटली कलकत्ता के दुर्गा पूजा को शामिल किया गया है। सबसे रिसेंटली यानी कि सबसे आखिरी में कह सकते हैं कि किसको शामिल किया गया है, कोलकाता के दुर्गा पूजा को। और साथियों याद रखना, इस बार भारत सरकार ने गरबा, गरबा के लिए जो है गरबा को सेलेक्ट करके यूनेस्को के पास भेजा है कि इसको भी विश्व इसमें यूनेस्को के अमूर्त सांस्कृतिक विरासत में शामिल किया जाए। अभी इस पर विचार करेगा यूनेस्को, उसके बाद में अगर ये सूची में शामिल होता है तो ये आपके लिए भी याद करने की चीज हो जाएगी। अभी भी याद करने की चीज है कि भारत सरकार ने 2022 में किसको भेजा है, तो गरबा को भेजा है। अब पहले कोई सरकार रिकमेंडेशन करता है, फिर यूनेस्को उसके बारे में अध्ययन करता है कि क्या वास्तव में इसकी आवश्यकता है, और आवश्यकता होती है तो उसके अपने सूची में शामिल कर लेता है। तो इस प्रकार ये आज का जो है क्या हुआ, कला से कुछ हटके जो दर्शन होता है वो मैंने करवाया यूनेस्को के बारे में। तो यूनेस्को क्या है, एक अंतरराष्ट्रीय संस्था है जो संस्कृति, कला, विज्ञान, शिक्षा को बचाने का प्रयास करता है और वो सूची बनाता है और जो सूचीबद्ध उसमें होते हैं उन सब का जो है वो संरक्षण करता है। अगर एक सवाल पूछे साथियों आपसे क्या कि सबसे पहले विश्व विरासत सूची में भारत का कौन सा स्थल शामिल हुआ, तो उसका आंसर क्या है, एलोरा की गुफा।
एलोरा की गुफा, ठीक है ना। और इसी वर्ष अजंता की गुफा और ताजमहल, इन सबको भी इसी वर्ष जो है यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया था। वर्ष था उन्नीस सौ तिरासी, लेकिन जो सबसे पहला स्थल शामिल हुआ था उसका नाम क्या है? एलोरा की गुफा। तो जो सबसे पहला स्थल था स्थल था वो क्या था? एलोरा की गुफा। सबसे पहला स्थल जो था वो था एलोरा की गुफा, लेकिन उसी वर्ष अजंता और ताजमहल को भी शामिल किया गया था। बिल्कुल। यूनेस्को की स्थापना कब हुई? 1945 में हुई। स्थापना कहाँ हुआ? ब्रिटेन में हुआ, लेकिन उसका मुख्यालय कहाँ है? मुख्यालय उसका पेरिस में है, याद रखना आप लोग साथियों। चलिए अब आते हैं अपने मुख्य मुद्दे पर, K S KULKARNI. K S KULKARNI का जन्म कहाँ हुआ था? K S KULKARNI का जन्म कहाँ हुआ था? महाराष्ट्र, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु। बताइए आप लोग फटाफट, K S KULKARNI का जन्म कहाँ हुआ था? बिल्कुल अधिकतर लोग सही आंसर कर रहे हैं। K S KULKARNI का जन्म कहाँ हुआ था? कर्नाटका में हुआ था। कब हुआ था साथियों? अप्रैल 1916 में। अप्रैल 1916 में K S KULKARNI का जन्म कहाँ हुआ था? आ, कर्नाटका में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? कर्नाटका में हुआ था। बिल्कुल अधिकतर लोग सही आंसर कर रहे हैं। K S KULKARNI का जन्म 1916 में हुआ था। कहाँ पर? कर्नाटका में। कर्नाटका में। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों। बिल्कुल कर्नाटका में अप्रैल 1916 में। हाँ, K S KULKARNI, कृष्ण श्यामराव कुलकर्णी, नाम इनका फुल आप लोग याद रखना, कृष्ण श्यामराव, कृष्ण श्यामराव कुलकर्णी। तो इनका पूरा नाम क्या है? कृष्ण श्यामराव कुलकर्णी। जन्म हुआ 1916 में, कहां पर? कर्नाटक में। चलिए, कई लोग कंफ्यूज हैं, 1918 बता रहे हैं।
नहीं, 1916 सही है, 1916। K S KULKARNI का जन्म 1916 में हुआ। सर जी आप अपना फ़ोन नंबर बता दीजिए, नोट कर लीजिए भाई साहब, छियानवे सोलह बयासी छिहत्तर छियालीस। जिनको भी नोट करना है नोट कर लें। चलिए साथियों आगे बढ़ते हैं। K S KULKARNI ने प्रारंभिक कला शिक्षा कहाँ से ग्रहण किया? K S KULKARNI ने प्रारंभिक कला शिक्षा कहाँ से ग्रहण किया? Lucknow art college, Madras art college, J J school of art या Calcutta art college. K S KULKARNI ने प्रारंभिक कला शिक्षा कहाँ से ग्रहण किया? K S KULKARNI ने प्रारंभिक कला शिक्षा कहाँ से ग्रहण किया? चलिए, अगर K S KULKARNI के जन्म को लेकर के कोई विवाद है, मैं इसको एक बार क्रॉस चेक कर लूंगा और कल के लाइव क्लास में अपडेट कर दूंगा। ठीक जी, कंफ्यूजन नहीं होगा, एक बार मैं क्रॉस चेक कर लूंगा। चलिए अपने अगले सवाल पर आते हैं, समय को बर्बाद नहीं करते हैं। K S KULKARNI ने प्रारंभिक कला शिक्षा कहाँ से ग्रहण किया? तो K S KULKARNI साहब ने 1935 ईस्वी में अपनी कला शिक्षा प्रॉपर रूप से प्रारंभ किया। कहाँ से? J J school of art से। J J school of art से। J J school of art कहाँ है? मुंबई में है, महाराष्ट्र में है। तो J J school of art से इन्होंने अपना जो है प्रारंभिक कला शिक्षा प्रारंभ किया और यहीं से इन्होंने पीजी तक की पढ़ाई की। पीजी तक की पढ़ाई भी इन्होंने यहीं से किया। और आप साथियों याद रखना, 1942 ईस्वी में जो भारत छोड़ो आंदोलन हुआ है उसके कारण इनको एक बार जो है पुलिस थाने भी जाना पड़ा और इनकी पढ़ाई बीच में बाधित भी हुई थी। तो <clears throat> आंदोलन का असर तो पूरे भारत में था, तो इनके ऊपर भी पड़ा था, ठीक है ना। चलिए, तो 1935 में जे जे स्कूल ऑफ आर्ट में ये पढ़ने जाते हैं, क्या कला पढ़ने जाते हैं, तो इसलिए ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा। K S KULKARNI की प्रारंभिक कला शिक्षा कहाँ से हुई? जे जे स्कूल ऑफ आर्ट से, ठीक है ना, जे जे स्कूल ऑफ आर्ट से। चलिए आगे बढ़ते हैं। K S KULKARNI की पहली एकल प्रदर्शनी कहाँ लगी? K S KULKARNI की पहली एकल प्रदर्शनी कहाँ लगी? राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय में, आईफैक्स में, आईफैक्स के ऑफिस में, या ललित कला अकादमी में, या इनमें से कोई नहीं? बताइए आप लोग। K S KULKARNI का पहला प्रदर्शनी कहाँ लगा?
अब K S KULKARNI के बारे में भी जान लीजिए। आर्थिक रूप से बहुत ही तंग परिवार में इनका जन्म हुआ था। पढ़ाई के जस्ट बाद इनको जो है पैसे कमाना था, उसकी बहुत आवश्यकता थी। अतः इन्होंने दिल्ली में एक टेक्सटाइल फैक्ट्री में काम जो है करना स्टार्ट कर दिया था। टेक्सटाइल फैक्ट्री में टेक्सटाइल फैक्ट्री में इन्होंने काम करना स्टार्ट कर दिया था। इस फैक्ट्री में काम करते हुए इनको नॉर्मल सा पगार मिलता था, लेकिन इन्होंने एक अच्छा काम किया। जब ये टेक्सटाइल फैक्ट्री में काम कर रहे थे तो आईफैक्स के साथ इनका संबंध बहुत बढ़िया हो गया। वहाँ आने जाने लगे, वहाँ जो कलाकार आते थे, क्योंकि वो सबसे बड़ा संस्थान उस वक्त हुआ करता था कला का, तो वहाँ पर क्या है कि ये आने जाने लगे और उससे इनका एक संबंध स्थापित हो गया कला के साथ में और बाकी जो बाहर के लोग हैं उनके साथ में। कला तो इनके अंदर बचपन से ही भरा हुआ था, कूट कूट के भरा हुआ था, तो इनको एक स्थान मिल गया। इन्होंने 1945 ईस्वी में, कब? 1945 ईस्वी में आईफैक्स में, सॉरी आईफैक्स होगा, आईफैक्स में अपना पहला प्रदर्शनी लगाया था। तो आईफैक्स के ऑफिस में ही इन्होंने अपना पहला प्रदर्शनी लगाया था। चलिए ठीक है, तो देखते हैं K S KULKARNI ने पहली एकल प्रदर्शनी अपनी कहाँ पर लगाई थी? आईफैक्स में लगाई थी 1945 में। 1945 में इन्होंने अपनी पहली प्रदर्शनी लगाई थी। चलिए आगे बढ़ते साथियों, और 1945 में ही इनको जो है एक नौकरी मिल गया, क्या? दिल्ली पॉलिटेक्निक में पढ़ाने का, दिल्ली पॉलिटेक्निक में पढ़ाने का। तो इस इस लिहाज से क्या हुआ कि इनका जो आर्थिक समस्या है वो धीरे धीरे दूर होने लगा। तो दिल्ली पॉलिटेक्निक में इन्होंने पढ़ाना स्टार्ट कर दिया 1945 में, तो इनकी जो एक आर्थिक समस्या थी वो धीरे धीरे क्या हुई, दूर होने लगी। तो आईफैक्स, सवाल क्या था कि पहली प्रदर्शनी कहाँ पर लगाई, तो आईफैक्स में लगाई, 1945 में लगाई। चलिए साथियों आगे देखते हैं, K S KULKARNI ने त्रिवेणी कला संगम का स्थापना कब किया? K S KULKARNI को संस्थाओं को स्थापित करने के लिए जाना जाता है। ये संस्थाओं से जुड़े हुए व्यक्ति थे और संस्थाओं का बड़ा सम्मान करते थे, उनसे जुड़ा होना जो है इनको बड़ा अच्छा लगता था। आप देख रहे हैं कि ये जब शुरुआत में अपना केवल जेब खर्च चलाने के लिए टेक्सटाइल फैक्ट्री में काम करते थे तो आईफैक्स के साथ जुड़ गए। अभी आगे आप देखेंगे कई संस्थाओं के साथ जुड़ते हैं, तो इनमें जो है खास बात यह थी कि संस्थाओं के साथ इनका जुड़ाव बहुत ज़्यादा था। इनके बारे में एक दो चीज़ें और कही जाती हैं, वो ये है कि ये क्या है, प्रिमिटिव आर्टिस्ट हैं। क्या है? प्रिमिटिव आर्टिस्ट हैं।
प्रिमिटिव आर्टिस्ट इनको कहा जाता है, प्रिमिटिव आर्टिस्ट इनको कहा जाता है। इसके अलावा इनको चाइल्ड आर्टिस्ट भी कहा जाता है, चाइल्ड आर्टिस्ट कहा जाता है, चाइल्ड आर्टिस्ट कहा जाता है। अब ऐसा नहीं है कि इनको चाइल्ड आर्टिस्ट इसलिए कहा जाता है कि ये बच्चों के चित्र अच्छा बनाते थे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इनको लोग इसलिए कहते थे चाइल्ड आर्टिस्ट कि ये बहुत बड़े कला मनीषी होने के बावजूद भी बहुत आसान चित्रण करते थे, एकदम आसान। देखने में लगता था कक्षा सात का लड़का भी इस चित्र को बना देगा, लेकिन जो इनकी धार थी वो ऐसी नहीं थी कि बच्चे बना पाएंगे, देखने में ऐसा लगता था। तो कला के क्षेत्र में साथियों याद रखना कि जो है कठिन चीजें बनाना या कठिन लिखना या कठिन गाना अच्छा नहीं होता है। जितना सरलता से आप उसको प्रस्तुत करेंगे ज़्यादा लोगों को कनेक्ट करेगा। तो इसीलिए कई सारे जो है इनको कला इतिहास का प्रिमिटिव आर्टिस्ट यानी कि आदिम कलाकार कहते हैं कि इनका जो कला है वो बहुत ही नॉर्मल सा है, जैसे पुराने लोग बनाते थे। और दूसरा इनको चाइल्ड आर्टिस्ट हैं कि बहुत ही बचकाने से हैं, तो इसकी इनकी जो है एक आलोचना भी एक तरीके से की जाती है इसके लिए। चलिए, सवाल क्या था साथियों हमारा कि K S KULKARNI ने त्रिवेणी कला संगम का स्थापना कब किया? तो इसका सही आंसर क्या होगा, अगर किसी को पता है तो बताए। हाँ, कुछ लोगों ने सही आंसर दिया है 1948। 1948 में इन्होंने त्रिवेणी कला संगम का स्थापना किया और ये त्रिवेणी कला संगम जो है बहुत लंबे समय से चला आ रहा है। इसने इसको स्थापित करने के बाद में K S KULKARNI ने इस पर बहुत सारा काम किया और दिल्ली पॉलिटेक्निक में पढ़ाते भी रहे और इसका भी काम करते रहे। ये अपने आप में एक ऐसा संस्था बन गया जहाँ पर जो नए नवेले लोग आते थे उनको सहयोग मिलता था, उनकी कला को सहयोग मिलता था। कोई पूछ रहा कि सर जी आपका चश्मा कहाँ गया? सर जी का चश्मा सर जी के भांजे ने तोड़ दिया है, तो वो भी बन करके ठीक नहीं हुआ है, इसीलिए सर जी चश्मा नहीं लगा रहे हैं। चलिए आगे देखेंगे। K S KULKARNI के चित्रकला, K S KULKARNI को चित्रकला के लिए पहला राष्ट्रीय पुरस्कार कब मिला? K S KULKARNI को चित्रकला के लिए पहला राष्ट्रीय पुरस्कार कब मिला? 1955 में, उन्नीस सौ बासठ में, 1965 में या 1945 में? K S KULKARNI को चित्रकला के लिए पहला स्वर्ण पदक कब मिला? K S KULKARNI को चित्रकला के लिए पहला स्वर्ण पदक कब मिला? मेरा चश्मा जो है भांजा मेरा उस पर बैठ गया, और ये नहीं कि गलती से बैठा हो, जानबूझ करके। अब बच्चों का मन छोटा सा है अभी।
जब लाइव क्लास हमारा देखता है तो कहता है कि हमारी बात करवाओ, हमसे बात करें। चलिए देखते साथियों, तो K S KULKARNI को चित्रकला के लिए पहला राष्ट्रीय पुरस्कार कब मिला? 1955 में इनको पहला राष्ट्रीय पुरस्कार मिला। दूसरा राष्ट्रीय पुरस्कार इनको उन्नीस सौ बासठ में मिला। कब मिला? उन्नीस सौ बासठ में इनको दूसरा मिला। और तीसरा इनको कब मिला? उन्नीस सौ पैंसठ में। तो इनको तीन राष्ट्रीय पुरस्कार मिले थे। पहला मिला उन्नीस सौ पचपन में, दूसरा मिला उन्नीस सौ बासठ में और तीसरा मिला उन्नीस सौ पैंसठ में। और उन्नीस सौ पैंतालीस में इन्होंने अपनी पहली प्रदर्शनी लगाई थी, पहली एकल प्रदर्शनी इन्होंने लगाई थी। तो नाम याद रखना, यहाँ पर रहा लगेगा प्रदर्शनी, ठीक है ना। तो उन्नीस सौ पैंतालीस में पहली प्रदर्शनी लगाई थी। उन्नीस सौ पचपन में इनको पहला राष्ट्रीय पुरस्कार मिला था, उन्नीस सौ बासठ में दूसरा राष्ट्रीय पुरस्कार, उन्नीस सौ पैंसठ में तीसरा राष्ट्रीय पुरस्कार इनको प्राप्त हुआ था। तो पचपन बासठ पैंसठ याद रखना, ठीक है ना, पचपन बासठ पैंसठ। जो चेहरे से जाहिर है छुपाएँ कैसे, जो चेहरे से जाहिर है छुपाएँ कैसे, तुम्हारे मुताबिक नजर आए कैसे। कई लोग खफा भी रहते हैं, आप सब लोग इतना प्यार दे रहे हैं, सहयोग कर रहे हैं, लेकिन कई लोग खफा भी रहते हैं। हमको उनसे कोई फर्क नहीं पड़ता है, जो है सो है। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों। K S KULKARNI किस विश्वविद्यालय के डीन नियुक्त हुए? K S KULKARNI किस विश्वविद्यालय के डीन नियुक्त हुए? इलाहाबाद, दिल्ली, बनारस या लखनऊ? K S KULKARNI किस विश्वविद्यालय के डीन नियुक्त हुए? K S KULKARNI किस विश्वविद्यालय के डीन नियुक्त हुए? बिल्कुल अधिकतर लोग सही आंसर कर रहे हैं, लेकिन ज्यादातर लोग गलत भी कर रहे हैं। <laughs> कोई बात नहीं, सही गलत का ये जो सिलसिला है ये यहीं पर खत्म हो जाए, यानी कि जब आप तैयारी कर रहे हैं एग्जाम में गलती नहीं होना चाहिए। अभी गलत बताने से कोई दिक्कत नहीं है।
चलिए, तो K S KULKARNI बनारस विश्वविद्यालय के कला संकाय के अध्यक्ष, कला संकाय के अध्यक्ष एवं विश्वविद्यालय के डीन जो है ये नियुक्त हुए थे। तो ये अपने आप में बड़ा पद होता है, डीन का पद जो है अपने आप में बहुत बड़ा पद होता है। और साथियों कब स्थापित हुए थे? स्थापित नहीं, कब इन्होंने ज्वाइन किया था? स्थापित तो प्रतिमाएं होती हैं। कब इन्होंने ज्वाइन किया था? 1972 में, 1972 में। और 1972 से लेकर के 1978 तक, तो 72 से लेकर के 78 तक ये बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के साथ जुड़े रहे। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के साथ ये 1972 से लेकर के 78 तक जुड़े रहे, 1972 से लेकर के 78 तक। बिल्कुल आगे बढ़ेंगे साथियों, और ये आपके लिए एक सरप्राइज सा है। 5 सितंबर से एक नया बैच स्टार्ट हो रहा है थ्योरी का। 5 सितंबर से संपूर्ण थ्योरी का नया बैच प्रारंभ हो रहा है, जिसकी फीस मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपये रखी गई है। इसमें टेस्ट आपको फ्री मिलेगा और वो आपके एग्जाम तक चलेगा। तो जो लोग पेड क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं, थ्योरी कंप्लीट पढ़ना चाहते हैं, उनके लिए बहुत ही बढ़िया अवसर है। आप लोग चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। संपूर्ण जानकारी के लिए आपको बस इस नंबर पर फ़ोन करना है, सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। तो 5 सितंबर से, आने वाले 5 सितंबर शिक्षक दिवस से एक नया बैच स्टार्ट हो रहा है। शिक्षक बनने की यात्रा में बहुत महत्वपूर्ण होगा। तो जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं इस नंबर पर संपर्क करके ज्वाइन कर सकते हैं। फीस मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपये। और साथियों, जिन लोगों को ये बुक करना है, नोट्स, कंप्लीट नोट्स बुक करना है, साथियों याद रखना 5 सितंबर के बाद में नोट्स की बुकिंग मैं बंद करने वाला हूं। तो 5 सितंबर से पहले आप लोग अपना नोट्स बुक करके घर पर मंगवा सकते हैं। नोट्स को बुक करने के लिए भी आपको फ़ोन ही करना है 9616827646 पर। तो सूचना हुई है समाप्त, अब बढ़ेंगे आगे। जिन लोगों को इंटरेस्ट है वो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देखिए, सिर्फ क्वेश्चन आंसर के रिवीजन से तैयारी नहीं होगी, अगर आपने थ्योरी कंप्लीट नहीं पढ़ा है तो जरूर पढ़िए। चलिए आगे बढ़ते हैं। K S KULKARNI किस राज्य के ललित कला अकादमी के अध्यक्ष रहे? K S KULKARNI किस राज्य के ललित कला अकादमी के अध्यक्ष रहे? बिहार, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु या गोवा? K S KULKARNI किस राज्य के ललित कला अकादमी के अध्यक्ष रहे? बिहार, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु या गोवा? बताइए आप लोग। चलिए बताइए आप लोग।
K S KULKARNI किस राज्य के ललित कला अकादमी के अध्यक्ष रहे? बिहार, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु या गोवा? सही आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश ललित कला अकादमी के अध्यक्ष के पद पर कब तक रहे? 1973 से लेकर के उन्नीस तक। 1973 से लेकर के उन्नीस तक। 1973 से लेकर के उन्नीस तक ये उत्तर प्रदेश राज्य ललित कला अकादमी के अध्यक्ष के पद पर रहे। ललित कला अकादमी का मुख्यालय कहाँ है? जो राष्ट्रीय मुख्यालय वो कहाँ पर है? दिल्ली में है साथियों। कहाँ पर है? दिल्ली में है। तो ललित कला अकादमी का मुख्यालय है वो कहाँ पर है? दिल्ली में है। क्लास के बारे में जिनको भी जानकारी लेना है वो फोन कर लेंगे, फोन नंबर दे दिया गया है। बिल्कुल। तो जो ललित कला अकादमी का राष्ट्रीय मुख्यालय वो कहाँ पर है? दिल्ली में है। और साथियों याद रखना, उसकी स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ चौवन में, 5 अगस्त उन्नीस सौ चौवन को ललित कला अकादमी का स्थापना हुआ था। और उसके संस्थापक उद्घाटनकर्ता कौन थे? उसके संस्थापक और उद्घाटनकर्ता थे डॉक्टर जो है अबुल कलाम आजाद, मौलाना अबुल कलाम आजाद, अबुल कलाम आजाद। तो अबुल कलाम आजाद ने उसकी स्थापना की थी। उस वक्त वो शिक्षा मंत्री हुआ थे भारत के। उन्नीस सौ चौवन में उसकी स्थापना हुई थी और उसके अलग-अलग क्षेत्रीय कार्यालय भी हैं, जिनमें से एक उत्तर प्रदेश में है। हाँ, अवध ओझा सर भी गोंडा के ही हैं। बिल्कुल, अवध ओझा सर भी जो है गोंडा के ही हैं। आप लोगों ने उनकी क्लासेस देखी होंगी। मेरे घर से महज 20 से 25 किलोमीटर की दूरी पर है अवध सर का घर। इतिहास के बहुत जानकार हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों। तो K S KULKARNI किस राज्य के ललित कला अकादमी के अध्यक्ष रहे हैं? उत्तर प्रदेश के। उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर के उन्नीस सॉरी उन्नीस सौ तिहत्तर से लेकर के उन्नीस सौ उन्यासी तक रहे हैं। और इस बीच में इन्होंने बहुत काम किया। उत्तर प्रदेश कल, के कला को बढ़ाने में इनका बहुत बड़ा योगदान है। अच्छा, कई लोग कंफ्यूज होंगे कि बहत्तर से अठहत्तर तक तो बनारस में थे, तो अध्यक्ष कैसे हो गए? अरे गुरु, ऐसा है, अध्यक्ष के पद पर रह सकते हैं। अध्यक्ष कोई फाइल ढोने का थोड़े होता है कि वहां आप ढो रहे हैं तो यहाँ नहीं ढो पाएंगे।
चलिए, K S KULKARNI के प्रमुख चित्रों को देखेंगे साथियों। पनघट पर पनहारण, स्नानार्थी, खिलौने, घोड़े, चार बहनें, दो बहनें और तीन बहनें, चार, दो और तीन बहनों का चित्रण उन्होंने किया है। होली, द्वारपाल, सांड और किसान, सांड और किसान, वृंदावन में राधा, मास्क, महावीर, ग्रीन एवं ब्लू, मुखौटा, बापू, बालिकाएं घोड़े के साथ में, ये कुछ महत्वपूर्ण चित्र हैं इनके, कुछ महत्वपूर्ण चित्र हैं इनके। सर गोंडा में कहाँ रहते हैं आप? गोंडा में मैं इटिया थोक के पास में रहता हूँ। दिनेश सागर जी कह रहे हैं कि प्रयागराज में कला बीथ का प्रदर्शनी लगाई गई थी, आप नहीं आए थे। बिल्कुल, न्योता मुझे भी मिला था राकेश जी की तरफ से, लेकिन मैं आ नहीं पाया। आप लोगों की क्लास भी तो होती है। चलिए तो साथियों, आज के थंबनेल में मैंने क्या लिखा था कि K S KULKARNI और JAGDEESH SWAMINATHAN, यानी कि जे स्वामीनाथन, दोनों को हम कवर करेंगे। लेकिन सत्य यह है कि वो दोनों हो नहीं पाया आज, और इसकी वजह यह है कि आ, कुछ ऐसे काम से मैं दो दिन से व्यस्त हूँ कि पीपीटी प्रॉपर उस तरीके से बन नहीं पा रहे हैं। तो आज का जो क्लास है मैं यहीं पर समाप्त करूँगा। JAGDEESH SWAMINATHAN को हम कल कवर करेंगे। कल संडे है, कल आपकी लंबी क्लास चलेगी और जितना भी हफ्ते भर में हुआ उसका रिवीजन मैं कराऊंगा, और JAGDEESH SWAMINATHAN को मैं कल ही कवर कर लूँगा। कल JAGDEESH SWAMINATHAN को मैं कवर कर लूँगा। माफ़ी चाहता हूँ साथियों, कल भी मैंने क्लास जो है चालीस मिनट की ही की थी, एक ही कलाकार को किया था, लेकिन थोड़ी व्यस्तता की वजह से ऐसा हो रहा है। फिर से हम दो दो कलाकार को स्टार्ट कर लेंगे। तो कल JAGDEESH SWAMINATHAN को हम कवर कर लेंगे। और हफ्ते भर की जो पढ़ाई है, जो हफ्ते भर की आपकी पढ़ाई है पिछले, उन सब का एक लल्लन टाप रिवीजन, संपूर्ण रिवीजन कल कर लेंगे। क्लास डेढ़ घंटे से कम नहीं हुई, डेढ़ पौने दो घंटे की क्लास होगी। ठीक है जी। तो कल मिलते हैं और आठ बजे कल आ, करीब डेढ़ से दो पौने दो घंटे का क्लास होगा, तो आप लोग पूरा तैयारी के साथ, एनर्जी के साथ आइएगा। कल एकदम भंडारा होने वाला है समकालीन कलाकारों का, हफ्ते भर की जो पढ़ाई है। ठीक है।
चलिए तो साथियों कल मिलते हैं। हाँ, okay okay, thank you, thanks to all of you. अगर आप लोगों के कुछ सवाल होंगे तो आप लोग कमेंट बॉक्स में छोड़ देना, उसका भी आंसर मैं कर दूंगा। बाकी कल मिलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद हृदय से आप सबका, आप सबके सहयोग के लिए। इसी प्रकार आप लोग सहयोग बना करके रखिए, इसको शेयर किया करिए अपने साथियों में और लाइक भी कर दिया करिए ताकि मेरा भी मोटिवेशन जो है बढ़ जाए। अभी मैं देख रहा हूँ कि मात्र 300 लाइक हुआ है, जबकि साढ़े चार सौ पाँच सौ स्टूडेंट पढ़ पढ़ चुके हैं। तो एक बार जाते जाते आप सभी लोग इसको लाइक कर दीजिए, जाते जाते आप सभी लोग इसको लाइक कर दीजिए। चलिए ओके, thank you साथियों, जिन लोगों ने लाइक कर दिया है, नहीं किया है वो उन लोगों का भी आभार, आगे वो लोग कर लेंगे।